समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के निर्देश के बाद कानपुर के सपा विधायक अमिताभ बाजपेयी के नेतृत्व में सत्याग्रह आंदोलन की शुरुआत की गई। कानपुर के फूलबाग मैदान में स्थित गांधी प्रतिमा पर 24 घंटे तक सत्याग्रह किया जाएगा। आंदोलन में समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता और कार्यकर्ता अपनी हिस्सेदारी निभा रहे हैं। कानपुर सपा विधायक अमिताभ बाजपेयी का कहना था कि साल 2022 काफी निराशाजनक रहा। झूठे दावे, झूठे मुकदमों पर सरकार चलती आ रही है। उनका कहना है कि मोदी जी ने कहा था 2022 में सबको आवास मिल जाएगा। योगी ने कहा कि सभी सड़कें गड्ढा मुक्त हो जाएँगी। कानपुर शहर को स्मार्ट बनाया जाएगा। सरकार ने जितने भी वादे किए सभी झूठे साबित हुए। जेल में बंद सपा विधायक इरफान सोलंकी के विषय पर उन्होंने कहा कि उन पर झूठे मुकदमे लगाकर जेल भेजा गया है। झूठे सबूत और कहानियाँ बनाकर उनको जेल भेजा गया है। उनका कहना था कि पुलिस इंडियन पॉलिटिकल सर्विसेज बनकर रह गई है। ये पुलिसिंग नहीं बल्कि अपना व्यापार कर रहे हैं। आइए देखते हैं अमिताभ बाजपेयी सपा विधायक आर्यनगर का क्या कुछ कहना है। live tv samachar से आले अली की रिपोर्ट।
मुकदमों की परवाह नहीं है, मुकदमे सत्रह नहीं सौ हो जाएँ, ये लेकिन मुकदमों से समाजवादियों की आवाज़ नहीं दबेगी। ये संदेश हम लोग सरकार को, उनके अधिकारियों को देना चाहते हैं। जो इंडियन पॉलिटिकल सर्विसेज के अधिकारी हैं, इंडियन पुलिस सर्विसेज तो रहे नहीं, पुलिस होती तो लूट होने के बाद थानेदार हट जाया करता था, हत्या होने के बाद थानेदार बदल जाया करता था, लेकिन चूंकि अब तो इंडियन पॉलिटिकल सर्विसेज हो गई है, जिसका जितना जुगाड़ तगड़ा उसका उतना बढ़िया सिस्टम रहेगा। तो ये जो इंडियन पॉलिटिकल सर्विसेज के अधिकारियों को और सरकार को संदेश देना चाहते हैं कि समाजवादी तुम्हारे मुकदमों से और जेल से डरने वाले नहीं हैं, हम लोग लगातार जनता के मुद्दों पर आंदोलन करते रहेंगे।
अब विधायक जी की संपत्ति का भी आकलन करा गया है, उस पर भी कार्रवाई सुनिश्चित करी जा रही, क्या कहें?
अब वो जो करना सो करे ना, आज कागज उनका, कलम उनकी, वो जो चाहे सो लिखें, लेकिन हिसाब करने को तैयार रहें। आने वाले समय में सबका हिसाब एक एक करके किया जाएगा।